मैं बन्यानपन के वीडियो के बना रहे हूं क्योंकि ये वीडियो स्पॉंसर से बिल्कुल भी नहीं है भाई आईड्रॉप के मामले में पतंजली के दो तो प्रोड़क्ट है एक तो है आपका द्रिष्टी आईड्रॉप और दूसरा है सौमियाट्र इन दुनों में से कौन स सही है कोई भी डॉक्टर पतंजली प्रोड़क्ट के बारे में क्यों नहीं बता था सिंपल सी बात है क्योंकि किसी को इस पर कमिशन नहीं मिलता है यानि कि जिसमें जिता ज्यादा कमिशन मिलता है डॉक्टर उसी को लिखते हैं आपके डॉक्टर ने जो भी प्रिस्केप् करते हैं, दोस्तों जब इस आईड्रॉप की बात करते हैं, तो पतंजली सब बेस्ट होता है, यह थो मैं आपको क्लियर ही बोल देता हूं, लेकिन पतंजली में भी दो दो प्रोड़क्ट हो है, एक तो है आपका कमेंड भी पहुंच जादा मिले उस कमेंड में क्या निखाता पता है कि आपके पास प्रोड़क्ट है नहीं आप कैसे रिव्यू कर रहे हो ठीक है और कई लोग तो ऐसे पूर रहे थे कि जैसे कि आप इसके बारे में जानकारी है भी कि नहीं है तो ऐसी चीज़े हैं देखो क्या करने वाला हूँ कि आपको लाइव दिखाऊंगा इन दोनों प्रोड़क्ट की बारे में कि इन दोनों में क्या क्या चेंदिस हैं और कौन सा आइड्राप आप के लिए बेस्ट हो सकता है इस वीडियो में लास्ट टैक बने रहे हैं आप कही फायदा होने वाला है ओके यह भी बताऊंगे कि आप कौन सा आइड्राप आपको यूज करना चाहिए तो चलिए द्रिष्ट्री आइड्राप को देखते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह रिखिए ठीक है बॉक्स है मेरे पास सारी चीज़े इसमें लिखी हुई है वही चीज़े मैं आपको पढ़के बताऊंगे कोई भी मन गड़न कानी आपको नहीं सुनाने वाला होना तो सबसे पहले रिखिए आपको पढ़ने आना चाहिए यहां पर देखिए क्या लेगा है पतंजली द्रिष्ट्री आइड्राप पतंजली आयर्वेट का एक उत्पाद है यह पतंजली का उत देख सकते हैं स्वेट प्याज अब आप बोलेंगे कि मैं इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वह भी पढ़कर बताऊं तो वह आपको और भी समझ नहीं आएगा इसलिए जो चीज़े सिंपल है वही चीज मैं आपको बता रहा हूँ एक होता है अधरक स्वारास लिखा हो आप देखेंगे जब भी डॉब लेंगे अधरक स्वारास लिखा होता है अब यह जो स्वारास होता है ना वो कोई अमेरिकी चीज नहीं है वह होता है कि हमारे इंडिया में आकर हम किसी चीज को साधरन सब्दों में बोल देते हैं तो हमको चुकिया समझने लग जाते हैं और उसी को कुछ अमेरिकन सब्दों में यूच कर दिया जाए कि यारे भाई यह अमेरिका का बना हुआ है तो लोगों को एद्दम ज्यादा भरोसा आ जाता है कि हां यार यह प्रोड़क्त एद्दम सहीं होगा ऐसा नहीं है यार मुर्खता को छोड़ो अपने देश को पह प्याज सफेद प्याज बलकी हम जो लुग खाते हैं लाल प्याज उससे भी सस्ती यार ठ्पर प्याज इसलिए उस जलन को कम करने हो लिए सपहज़्याज करा Toraja Nut यहा पर आप इसको फिर देखेंगे तो यहां पर नीबू स्वाराज लिखा हुआ है स्वाराज अब यहां पर आता है सहद मिलाया गया है नीबू करस मिलाया इन सब को मिलाके आपका द्रिष्टी आइड्रॉप पनाया गया है अब देखिए यह द्रिष्टी आइड्रॉप आप यूज करेंगे तो इसमें इस पश्ट लिखा हुआ है मैं कुछ भी अपने मन्स नहीं बोर रहा हूं इंडिकेशन लिखा हुआ है नेत्र विकार ठीक है जितने टाइप के भी नेत्र विकार होते हैं मतलब नेत्र विकार का हम क्या मतलब समझाइगी कि नेत्र से संबंधित जित्ती प्रकार की समस्या होती है मतलब किसी को ड्राई आय की समस्या होती है कोई लोग ऐसे होते है जो एर बीना मतलब के आसू निकलते रहता है यह कई लोग ऐसे होते हैं कि धूप में जाते हैं तो उनको जो है आग बहुत ज़्यादा चिल मिलाता है या फिर कई ऐसी समस्या होती है जो चीज़े दूने दिखाई देती है तो इन सभी समस्याओं को नेत्रविकार में रखा अब इन सभी नेत्रविकार जो होते हैं अगर आप इस आइड्राप को यूज करेंगे तो आपके नेत्रविकार जो है ठीक हो सकता है ठीक है उसके बाद लिखा हो गया है चक्सूसिया क्या है कई लोग को समझी नहीं आता है जो चम-चमाने तरह दूप में निकलो चम-चम गुंदी ऐसा लगेगा जैसे कि कुछ डॉट्स बन रहे हैं वहाँ पर कुछ ऊड़ रहे हैं वहाँ पर इस से भी प्रॉब्लम आती है तो यह भी एक नेत्रविकार है और चम-चमाना बोलते हैं तो यह दो टाइप की जो प्रॉब्लम होती है वह द्रिष्ट्री आइड्र एक या दो ड्रॉब जो है अपने आख में डेडी याने कि रोज डाली है यह इनका कहना है अब गई लोग जो है बाबर आम देओ को गालिया देते हैं क्योंकि भई ये जो एक बाबा है वो दवाई बेच रहे हैं अरे-अरे क्या कोई कैसा बाबा है मैं बताओ इसके पीछे गरीजन अक्या गालिया और देता है और दूसरे ब्राण की नाम जो है बदल चुके हैं और आपने देखा होग 알고 में पत्ती बूटियां अग्स दिखाना चालू कर दिया है क्योंकि सब बोल रहे हैं कि हर्बल है यह अर्वैक है यह आप दिखाना चालू कर दिया है रामवेबाबबवाने किacter किया है। उन सभी चीजों के rate को काप हद तक कम कर दिया है इसलिए जो दुकानदार होते हैं इसको सेल करने में मार्जिंग पहुंच कम मिलता है जैसे कि आप यह प्रोड़क्त की प्राइज आप पुछेंगे तो यह मात्र बीस रुपए का है 20 रुपए को यहां इनकी जो आपके सेलर नहीद मिलता है तो इसको इसमें कम ही मिलता है तो अगर आप वह पूछा के कि भीया कौन सा आईड्राप लेना चाहिए तो तो आपको समझाए क्या होगा और मैं यह चीज और बता देता हूँ कभी भी आप पतंजली आईड्राप खरीदेंगे ना तो इसकी एक्सपारी जो डेट होती है वह मातर एक साल के रहती है अगर आप आप में 2023 में खरीदा है तो उसके लास्ट एक्सपारी भी 2023 में ही रहीगी एक तर ट्वेल्थ मन की रहती है और यह भी चीज मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे ही आप इस बोटल को ओपन करेंगे कई लोग इस चीज को समझ नहीं पाते हैं मैं इसको किलियर इसपस्ट कर द करता हूँ देखिए है यह यह देखिए है जनवरी 2023 ठीक है और इसका एक्सपारी रेट लिखा हुआ है दिसंबर 2023 कई लोग यह समझते हैं कि बोटल खरिद लेंगे और एक साल तर यूच रहेंगे लेकि नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है यह जो मैनुफेक्चर डेट है जनव 2023 तक की यूच कर सकते हो इसका रिजन क्या होता है जिसे आप बोटल को ओपन कर देंगे इसको हिला लिजिए थोड़े अच्छे से जैसे यह आपने इसका सिल तोड़ दिया ठीक है उसके बाद इसमें कुछ ऐसी इंग्रडियंस डाले रहते हैं कि वह एक महने तक वर्क करत है यानि कि आपने आज खरीदा उसके 30 दिन तक यूच करना है अपने आखों में डालना है उसके बाद इसको फेख देना है तो यूच नहीं करना है अब आप सोचैंगी कि भाईया इसमें तो 2023 लिखा हुआ है दिसंबर 2023 तक इसको लगाऊँगा तो यह आपकी गलत सोच है क्योंकि यह सेल करने का डेट होता है यानि कि इस दिन तक यह प्रोड़क्ट अगर नहीं विका तो कंपनी इसको वापीस ले लेगी ठीक है क्लियर हो गया अब देखिए वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी बहुत ज्यादे बात रहते हैं और बहुत सारी चीज़े रहती है अगर खुल के बोलू ना तो आप वाट लगा दोगे दुनिया के चलिए अब नेक्स्ट में है सौमिय आइट्रॉफ अब इसमें क्या क्या चीज़े हैं वह हम समझ लेते हैं इसको सौट कट में समझ लेते हैं क्योंकि इतना भासार देना था तो मैं दे चुका हू आपको समझना है तो यह जो सौमय आइट्राफ है यह दस अमल का है और यह विडिशन है यह 20 प्लस हब्स से बना है हब्स का मतलब क्या हो है जड़ी पूटी यह चीजेजे जड़ी पूटी चाहती है तो बीस प्लस जड़ी पूटियों से बना हुआ है और इसा लिए कि ँर नीम्बू मिला हुआ है और देखिए मिला हुआ है ऐसे बहुत सारे प्रोडेक्ट आप इस पस्त देख सेकते हैं यह जितने यहां पर दीख रहे न यह सब पूरा अगर 20 20 प्लस हब्स के बगारे में अगर बताया है सामने में तो 20 प्लस चीजों के बुए हैं पर मिंसन किया हुआ है को अभी फर्जी चीज नहीं करते हैं ठीक है सभी चीज़ा यहां पर लिखी हुई है आप प्रोटेक्ट ले लेंगे और पढ़ लेंगे राद भार पढ़ लेंगे ज्यादा प्राब्लम है तो आप जो है अपने आई डॉक्टर से पूछ सकते हैं लेकिन मैं लिख के दे रहा हूं कि कोई भी आई डॉक्टर आपको यह नहीं बोलेगा कि आप पतंजली के आई ड्रॉप को डालिए क्योंकि अगर आप उसने ऐसा बोला तो उसको कहां से कु हो चुके हैं दोस्तों देखिए मेरे हाथ में एक तरफ है ड्रिस्टी आइड्रॉप और एक तरफ है सॉम्य आइड्रॉप ठीक है दोनों है आईड्रॉप बहुत ही अच्छा है अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपकी आँखों के समसियत दूर हो सकती है देख कर रहा हूं पूरी बारिक बारिक चीजे में पढ़ लेता हूं कोई जरुवत नहीं है इसलिए मैं क्लियर ही बोल सकता हूं कि आप चाहें तो इन दोनों आईड्रॉप में कोई यूज कर सकते हैं लेकिन एक बात आप याद रखेंगे कि अगर आप जो है द्रिस्टी अगर आप प्लस हप्स में तो इसमें हगी क्लस हब देखेंगे फिस प्लस हपसज बुटिया मिला हुई है लेकिन इसमे जो है जलन नहीं होती है ब다What अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं किसी को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप делать सोम्य आईड्रप टाल सकते हैं दोनों में ही दोनों पाइड़े हैं एक समानी फाइड़े हैं मतलब की इसमें जो है जलन नहीं होती है आप रोज यूज करेगे तो आपकी नजर भी काफी तेज हो जाएगी आपको जो चस्मे का जो पावर है तो काफी जो बढ़ रहा है जिन लोगों का मैं यह नहीं कहता है कि उतर जाएगा चस्मे ही लगानक छोड़ दोगए इसा मैं नहीं कहँगा लेकिन इतना ही कह सकता हूं कि आपका चस्मा का जो पावर है वो और आगे नाहीं बढ़ेगा ठीक है, बढ़ता नहीं जाएगा, कई लबार होता है ना बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है, इसा नहीं, रुख जाएगा हो, तो overall भी है, ये वीडियो जो इस्पॉंसर नहीं है, क्योंकि आप समझ सकते हैं, और मैं ये बन्यान पहन के क्यों बना रहा हूं, वो इस्पॉ और सहीं चीज को वो यूज करें, बस इतना ही, वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक कर देजिए, अगर नहीं लगा है, तो डिस्लाइक भी कर सकते हैं, हम तो नेक्स्ट वीडियो में आप से मिलने ही वाले हैं, जैहिंग!